दोस्तों, shamshan ghat एक ऐसा स्थान होता है जिस स्थान पर मुर्दों को जलाया जाता है और मुर्दों को जलाने की वजह से रात का स्थान काफ़ी अधिक भयानक होता है। इसलिए अक्सर आपको लोग ये कहते हुए मिल जाएंगे कि आपको रात में shamshan ghat नहीं जाना चाहिए। ये चीज़ें ऊपर से देखने में बहुत से लोगों को बकवास लग सकती है, मगर जिस दिन किसी प्रेत का सामना हो जाएगा उस दिन हालत पतली हो जाएगी। आपके चाहने या ना चाहने से सच्चाई बदल नहीं जाती है। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ लें। अब हम आपको बताने वाले हैं कि वे कौन से कारण हैं जिसकी वजह से रात को अक्सर shamshan ghat जाने के लिए मनाही होती है। नंबर वन, रात को शमशान में जाना भय पैदा कर सकता है। दोस्तों, आपको पता ही है कि शमशान के अंदर मुर्दे जलते रहते हैं और रात को गांवों के शमशान तो काफ़ी सुनसान होते हैं और यदि कोई रात के अंदर वहां पर जाता है तो उसके अंदर भय पैदा हो सकता है, जो कि बाद में उसको काफ़ी अधिक परेशान करता है। इसलिए रात को shamshan ghat जाने से मनाही की जाती है। नंबर टू, रात को shamshan ghat जाने से मौत हो सकती है। अक्सर हमको बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि वे रात को अक्सर shamshan ghat जाते हैं, उनको कुछ नहीं होता है। ये सब झूठ है, लेकिन उनको हम सिर्फ इतना ही कहना चाहते हैं कि यह चीज़ें झूठ नहीं होती है। इसी तरह की एक रियल घटना हमारे सामने आई थी। हमारा एक जानकार जिसको ज़रा भी डर नहीं लगता था, और ऐसी ही घड़ी को वह रात को एक बजे shamshan ghat के बीच से आने वाले रिश्ते में से आ रहा था। उस इंसान को जिंदगी में कभी डर तक नहीं लगा था। वो किसी भूत प्रेत को मानता तक नहीं था। पता नहीं कैसे एक भयंकर प्रेत आत्मा उसके पीछे पड़ गई और आज जिंदगी में पहली बार वह डर गया और घर आने के कुछ ही समय बाद उसकी मौत हो गई। उसके बाद उसी के घर में जानवर भी एक एक करके मरने लगे। बाद में इलाज करवाया। तो इन चीज़ों को मजाक में लेना कभी-कभी घातक साबित होता है। नंबर थ्री, जान माल का हो सकता है नुकसान। यदि आप रात में शमशान जाते हैं तो इससे जान माल का नुकसान हो सकता है। संभव है कि आपके पीछे कोई प्रेत आ जाए, वो आपके साथ कुछ ना करें, लेकिन आपके घर के अंदर प्रवेश करने के बाद वो आपके घर में इंसानों और जानवरों को मारना शुरू कर दे और आपको पता ही नहीं चले कि क्या हो रहा है। जो लोग इस तरह की समस्याओं से पीड़ित हैं उनको इसके बारे में पूछ लेना चाहिए, बाद में सब आपको पता चल जाएगा। नंबर फोर, आपकी तरक्की में बाधा पैदा कर सकता है। दोस्तों, शमशान की कोई बुरी ऊर्जा यदि आपके घर में आपके पीछे आ जाती है तो यह आपकी तरक्की के अंदर बाधा पैदा कर सकती है। आप उसके बाद चाहे कितनी भी कोशिश कर लें, आपके घर में या तो धन आएगा ही नहीं, और यदि धन आ भी जाएगा तो वो रुक नहीं पाएगा, क्योंकि बुरी ऊर्जा को बस बुरा करने में मजा आता है। इसलिए आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। बाद में आप भागते फिरेंगे कि आपके साथ क्या हो रहा है। कमा बहुत रहे हैं मगर अभी भी गरीब ही हैं। नंबर फाइव, घर में फैल सकती है बीमारी। कई सालों पहले की बात है, जब लोग ऊँट के ऊपर यात्रा करते थे तो एक बार एक इंसान रात में ऊँट से यात्रा करते हुए आ रहा था। उसको शमशान के अंदर एक औरत खड़ी दिखी। उसने सोचा कि कोई अकेली औरत फंस गई है तो ऊँट से उतरकर अपने पीछे उसको लेकर आ गया। बाद में उस इंसान ने ध्यान नहीं दिया। उसने सोचा कि वो चली गई होगी। वो अपने घर आ गया और फिर वो औरत एक प्रेतनी थी जो कि उसके घर के अंदर प्रवेश कर गई। उस इंसान की पत्नी खाना बना रही थी। उसने देखा कि एक औरत उसके कमरे के अंदर प्रवेश कर गई है। उसने अपने पति से पूछा कि आप किसको अपने घर में लेकर आए हैं? तो पति ने ही कहा कि किसी को नहीं। बाद में वही औरत उस इंसान की पत्नी को परेशान करने लगी और घर के सदस्यों को बीमारियां होने लगी। उस इंसान की पत्नी मानसिक रूप से पागल सी रहने लगी। बाद में इलाज करवाया गया। नंबर सिक्स, आपका हार्ट फेल हो सकता है। यदि आप कमजोर दिल वाले इंसान हैं तो फिर आपको शमशान के अंदर भूलकर भी नहीं जाना चाहिए। यदि आपको कोई महाआकार के अंदर प्रेत देखने को मिल जाएगा तो आपका हार्ट फेल हो सकता है, बिना मौत के आप मारे जा सकते हैं। इससे बेहतर है कि आपको चीजों से बचकर रहना चाहिए। जिनके पास जिगरा हो वो ही रात को शमशान में जाएं। नंबर सेवन, महिलाओं के साथ हो सकता है गलत काम। दोस्तों, यदि कोई महिला रात को शमशान में जाती है तो उसकी यह बहुत ही बड़ी गलती होती है। अक्सर अघोरी तांत्रिका शमशान में रहती हैं, लेकिन उनके अंदर अलग प्रकार की सिद्धियां होती हैं। मगर यदि कोई आम महिला शमशान में आती है तो उसके बाद उसको बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कामवासना से युक्त प्रेत उस महिला के अंदर घुस सकते हैं और अपनी कामवासना की पूर्ति कर सकते हैं। और अक्सर बिना शमशान में जाए ही बहुत ही महिलाओं के साथ ऐसा होता है। अक्सर प्रेम आत्माएं महिलाओं की ओर आकर्षित होती हैं। नंबर एट, रात में शमशान में जाना माना जाता है अशुभ। यदि आप रात को shamshan ghat जाते हैं तो इसको अशुभ माना जाता है। और आपको पता ही है कि जब हम कोई अशुभ काम करते हैं तो इससे हमें किसी भी तरह का कोई फायदा नहीं होता है, उल्टा नुकसान ही होता है। नंबर नाइन, रात में नींद आने की समस्या पैदा होना। रात में अक्सर शमशान जाने से बुरी ऊर्जा का असर आपके ऊपर हो सकता है, जिसकी वजह से रात में आपको डरावने सपने आ सकते हैं या फिर कुछ ऐसी अजीब चीजें दिखाई दे सकती हैं जिसकी वजह से आपकी नींद उड़ सकती है। इसलिए आप चिंता और तनाव के शिकार हो सकते हैं, तो आपको ऐसा काम नहीं करना चाहिए। इसके अंदर कोई बहादुरी नहीं है, वरन मूर्खता ही होती है।